Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं पाव भाजी, जिसके लिए हमें क्या लेना है, लौकी एक मीडियम साइज़ का, दो बड़े प्याज, चार टमाटर, दो शिमला मिर्ची और एक फूल गोभी। इसे हम धो के अच्छे से बारीक चॉप कर लेंगे। चॉप करने के बाद हमें क्या करना है, इसे बॉईल नहीं करना है, हमें करना है प्रेशर कुकर के अंदर थोड़ा सा तेल डाल देना है। तो हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें फूल गोभी, जितनी भी हमने वेजिटेबल्स काटी है साफ धो के अच्छे से इनको हम इसमें टमाटर हम थोड़ा बचा लेंगे और थोड़ी शिमला मिर्च बचा लेंगे। बाकी की चीज़ों को हम एक सीटी दे लेंगे, दो। तो देखिए दो सीटी देने के बाद ये इस तरीके से मैश कर लेंगे। फिर इसमें हम क्या करेंगे, तेल डाल देंगे दो बड़े चम्मच। फिर हम इसमें दो बड़े चम्मच जीरा और जो प्याज काटी थी हमने वो प्याज डालेंगे। प्याज हम बॉइलिंग में नहीं डालेंगे, वो तड़के के लिए है। फिर हम इसमें डालेंगे प्याज जब लाल हो जाएगी तो ये एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। जब अदरक लहसुन का पेस्ट भुन जाएगा तब हम इसमें ये सूखे मसाले, एक चम्मच मिर्ची, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी डालेंगे और ये दो चम्मच भर के हम पाव भाजी मसाला। इस वक्त हम इसमें शिमला मिर्ची और टमाटर और नमक भी शामिल कर देंगे। जब टमाटर और शिमला मिर्ची अच्छे से भुन जाएगी तब हम इसमें जो हमने वेजिटेबल को कुक करा है और मैश करा है वो डाल देंगे। उसे डालने के बाद ये थोड़ी सी दाल है बॉईल करी हुई, ये हम डालते हैं, ये ऑप्शनल है, टोटली ऑप्शनल है अगर आप डालना चाहते हो। उसके बाद अच्छे से उसको दाल को मिक्स करके भून लें। फिर इसमें एक चम्मच देसी घी डाल दें और पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लें। दस मिनट और भूनें। पानी डालने के बाद दस मिनट पूरा पकाएं। फिर उसके बाद आप पाव भाजी को अचार, प्याज, नींबू के साथ सर्व करें। You like it very much. आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। Like my video, share and subscribe. Thank you.